मुरब्बा आमले का तो फिर देख इस बात की है तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो अगर पसंद आये तो इसे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इसे अपने फ्रेंट सर्किल में जरूर सेयर करें तो आज हम बनाएंगे आमले का मुरब्बा तो आमले का मुरब्बा बनाने के लिए सबसे पहले आमले को हम चाकू से चारो तरफ छेद कर लेंगे ये करीब एक किलो आमला है तो एक किलो आमले को देखे इस तरह से हमें चाकू से छेद करना है आमले में फिलाल मेरे पास चाकू एक option है, जिससे कि मैं चाकू से आमले में छेद कर रहा हूँ, तो इस तरह से सारे आमले में छेद कर लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं, आप लोग को तो अच्छे से मालूम होगा, आमला कितना ज़्यादा फाइदे मंद होता है, हमारी सेहत के लि परदस्त रौनक ले आता है, जब इसके छेद करने का प्रोसेस सारा खतम हो जाए, तो डो लीटर पानी में हाफ टी स्पून चूना डाल दें, और इसमें एक किलो आमले का मुरब्बा छेद की होवा डाल दें, और इसे रात भर छोड़ दें, जिससे इसका कसैला पन जो है तो अब 12 घंठा होने के बाद, इस आमले को इस पानी से हम बहर निकाल लेगेए, तो आप देख एक पानी से आमले को बहर निकाल ले रहा हूं और अब जिससे आमले को पानी में उबाले और देेवा लेगे, मुझा जब मुझा है और अब हम चूले के उपर लिए इस दुले को गरम कर लेंगा और उशमें हम पानी को हम दाले और लेंगा और फिर हम उबालेमेंगिंगे उव मिट्टी के बात्न मुट्रोओ मैं पानी टूंधा दीया में इसमें लिए बात्या गंतर दिने बोगे में इसमें घाली में आपलें के लिए इसे में द्र मालते आपलें के लिए डालें कर देना उफ़ियर basin आमले का मुरब्बा आपने मार्फेट से लेके खाया होगा अगर आप जब घर में बनाएंगे इस आमले को मुरब्बे को तो इसके टेस्ट का स्वाध अलगी होगा और यह आपके सिहत के लिए भी बहुती जादा फाइलेबल होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रही है और अच्छी लग रही है तो इसे लाइक दें फटापट और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें तो आप देख रहे हैं हमारा आवला जो है उबलने लग रहा है और इसके उबलने के बाद इसका हम पाग तयार करेंगा और फिर इस उसमें डालेंगे जिससे कि हमारा आवले का मरब्द अइयार होगा तो इसको थोड़ा जगेगा उबलने में लग तो इसको बलने देते हैं और अगिका फ्रोसेश करें अगर तो लगता है हमारा अग बूच गिया है है तो आघ उला लोना है तोड़ा सा एक बार हम इसको उबलते हुए चला लेंगे तो आप देखें उबाल आ गया है बहुत अच्छे तरह से इसमें और हमारे आमले धिरे-धिरे सफेद होने लग गया है इसको निकाल लेंगे तो देख सकते हैं हमारा आमला तैयार है कि नहीं इसको आप दबाके देख सकते हैं यासी दबाएंगे यह तो आपी गरम है तो इस तरह से जब आपका आमला टूपने लगे और दो से तीन तीन प्रवे में बदल जा इसका मतलब आवना आपका अच्छी तरह से उबर चुका है यह तो अब हम इस आवले को निकाल ले और इस आवले की वज़े से जो यह आवले का पानी तयार हुआ है इसको पेकिंग नहीं इसको आप सेवन कर सकते हैं आपके सेहत के लिए बहुत अच आगी का प्रोसेस करते हैं तो हमसे आवले अबले की तयूर हो चुके हैं अब हम इस इन आवले से आवले का उरपा यार चाहिए तो अब हम चीनी का पाद टियार करेंगे। रीजै ने के हम उस में बह़ोऊना में जला लेए लिए हम पहले पानी डालेंगे। तो आप दूसक्ते हैं पानी हमारा उबलने लगा है। अब इसमें हम चीनी को डालेंगे। तो हमने ये चीनी ले लिया है, ये करीब एक किलो चीनी है, एक किलो आवले के मुरब्वे को बनाने के लिए हमें एक किलो चीनी के पाप की जलोगी, इसको हम इसमें डाल लेंगे, आज बहुत देज है, अराम अराम कर दालेंगे, और उसको चलाते रहेंगे, जाकि ये हमारी फिघल रही है पिघंले के बाद इसमें हम से हलका सा चिपचिपपण जैसी आजाएगा वैसी हम चाषनी में ऊबले हुए आबले को डाल लेंगे ज्यादा गाणा नहीं करेंगे तरहिट को जिए इसमें आबले को डाल लेगे नेन Şimdi om Singer duke दालने के पार मिला लेंगे तो यह हमने दो अ dozens यषी एफ रच पीस लिआ है और इन पंत ए लेगे ताक इसमें फोड़ा साई लाइची का ख्लेवर आजाए और खुश्बू आ जाए लाइची की जिससे की इसका टेस्ट और भी जादा जानदार और शानदार हो जाता है तो आप देख सकते हैं हमारा आवले में उबाल आ रहा है और धीरे धीरे हमारे ये चीनी और आवले का पानी सूख रहा है ये पानी जब आधा हो जाएगा तब हम इस आवले को उतार लेंगे तब तक हम इसको सुखाते रहेंगे सूखने के बाद ये आवला थोड़ा गाधा सा हो जाएगा और लगातार नीचे चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से चिपके नहीं तो हमारे आमले का मुरब्वा बंके तयार हो चुका है आप लेख सकते हैं और इसमें जो चाशनी हम् ने तयार की थी आमले के मुरब्वे की वो आदी हो चुकी है तो इसको अब हम उतार लेंगे और इसको ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद किसी जार में रख लेंगे और इसको यूज कर सकते हैं डेली खाने के रूप में तो इस तरह से आप आमले के मुरुपे को घर में बना सकते हैं और पहरवाले आमले के मुरुपे से भी ज्यादा अच्छा मुरुपा आप घर में खा सकते हैं तो इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनको पता चाल सके कि आप घर में कैसे आमले के मुर्बे को बना सकते हैं मिलते हैं हम आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई तो ये लीजे तयार हो गई स्वादिष्ट ला जवाब हेल्थ से भरपूर आवले का मुरब्बा जिसे कि आप बड़े ही आसाम तरीके से अपने घर में बना सकते हैं और परिवार के साथ इसका आनंद उठा सकते हैं साथी साथ अपने परिवार का हेल्थ भी बढ़ा सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें मिलते हम आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार रेसिपी की कम्प्लीट डिटेल चेप्टर वाइज बारीकियों के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है कृपिया उन्हें देखे साथी साथ रेसिपी का लुफ्ट उठाने के बाद हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे